मुंबै के थेटर कलाकारों के लिए भी खाने के इंदजाम कर रहे हैं सल्मान खान बॉलिवूर्ड सूपर स्टार सल्मान खान कोरोना वाइरस के कारण हुए लॉकडाउन में जुरतमन लोगों की मदद कर रहे हैं सल्मान इस कटिन समय में इंडस्ट्री के लोगों से लेकर आमान्मी तक मदद पहुचाने के लिए हर मेने करोर रुपे खर्च कर रहे हैं दिहारी मजदूर का खर्च उठाने के अलावा सल्मान लोगों तक खाना भी पहुचा रहे हैं अब उन्होंने मुंबई के थेटर आर्टिस्टों के लिए खाने पीने का इंतजाम भी शुरू कर दिया है सल्मान ने अपनी इस फूड डोनेशन ड्राइफ का नाम बींग हंगरी रखा है जिसमें खाने पीने के समान से भरे ट्रक लोगों के बीच पोजन बाट रहे हैं मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक के रभीबार 31 में को सल्मान खान ने खाने से भरे दो ट्रक परेल के दामोदर नाटेग्रा और दादर किसरी सिवाजी मंदिर नाटेग्रा में भेजे हैं ताकि वहां काम कर रहें लोगों के लिए खाने के अंदजाम हो सके आपको बता दें कि सलमान खान पिछले काफी दिनों से अपनी पनवेल के फार्म हौस पर ही रह रहे हैं वो अपनवेल के आसपास के इलाकों के गाओं में भी लोगों के लिए खाने के इंतजाम कर रहे हैं हाल में ही उन्होंने मुंबए पूलिस डिपार्टमेंट में सैनिटैजर्स भी डोनेट किया था। इससे पहले सलमान फिल्म इंडस्ट्री के हजारो दिहारी मजदूरों के खाता में भी पैसे ट्रांसफर कर चुके हैं। आपको इस बारे में किया खयाल है हमें कमेंट शेक्षन में बताना न भूलें।